हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका वेलकम करता हूँ मेरे चैनल में और मैं उम्मीद करता हूँ कि जो भी व्यूवर्स आता है मेरे चैनल में, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेगा, तो जिससे कि मैं वीडियोस अपलोड करता रहूँ आगे आप लोगों के लिए। ठीक है, ये मेरी रिक्वेस्ट है। तो आज छोटा सा एक प्रोजेक्ट फिर से लेकर आया हूँ Reactjs में। मेरे पास <coughs> सॉरी एक कुछ रिकॉर्ड्स मेरे पास आ रहे हैं डेटाबेस से। ठीक है, यहाँ पर हम लोग रिकॉर्ड्स को सर्च करेंगे। वो भी कैसा है, मैं कोई बटन पे रिकॉर्ड नहीं सर्च करने वाला कि मतलब हम लोग कोई बटन प्रेस करेंगे तो सर्च होगा। हम लोग जैसे ही कोई इनिशियल अल्फ़ाबेट डालेंगे यहाँ पर, तो वो जो उससे मैच करता हुआ अल्फ़ाबेट से मैच करता हुआ जो नाम आएगा, नाम आएगा ये ये आपको शो हो जाएगा। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे Nodejs का यूज़ किया और Reactjs का यूज़ किया। MERN, MERN मतलब यहाँ पे फ़िलहाल मैंने मोंगो यूज़ नहीं किया, मैंने Mysql यूज़ किया है, क्योंकि मोंगो में अभी बहुत लोगों को तकलीफ आ रही थी, तो सब कई लोगों ने मुझे रिक्वेस्ट किया कि Mysql से बनाइए। ठीक है, तो अगर आप मोंगो को भी यूज़ करेंगे तो थोड़े से जो स्टेप्स है उसके Nodejs में चेंज हो जाएंगे हल्के फुल्के। ठीक है, बट दोनों ठीक ही है, मतलब कोई भी आप यूज़ कर सकते हो, क्योंकि आपका मेन जो है वो लॉजिक से काम है, Nodejs का जो लॉजिक है और Reactjs का जो लॉजिक है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे कुछ नाम आपको दिख रहा होगा। ठीक है, मैं डेटाबेस दिखा देता हूँ। मेरे पास डेटा है, डेटाबेस में नोड अंडरस्कोर रिएक्ट नाम का एक डेटाबेस बनाया, उसमें एम्प्लॉयज़ नाम का एक टेबल है, उसमें कुछ रिकॉर्ड्स यहाँ पे दिख रहा होगा आपको। ठीक है, तो चलिए हम लोग चलते हैं। यहाँ पे मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ, उसकी ज़रूरत नहीं थी क्योंकि जैसे मैं कंट्रोल एस करता हूँ रिएक्ट में, ऑटोमेटिक इसको रिफ्रेश कर देता है। तो यहाँ पर मैं अगर जैसे डालता हूँ, मैं बी डालता हूँ, तो जो बी से स्टार्ट होने वाले वर्ड से यहाँ अल्फ़ाबेट से नाम है, सॉरी नाम जो है वो आ जा रहा है। ठीक है, अभी मैं इसको बैक जाऊँगा तो फिर से रिलोड कर देगा पूरा। तो ठीक है, मैं दो इवेंट कॉल कर रहा हूँ, एक ऑन की अप है और एक ऑन की डाउन है। ठीक है, आप थोड़ा सा और डिफरेंट और एडवांस्ड टेक्निक भी इसमें यूज़ कर सकते हो। फिलहाल मैंने इसको बेसिक रखा है जिससे कि सबको समझ में आ जाए, जो फ्रेशर्स वगैरह हैं उनको। तो अभी चलिए हम लोग एन ए से स्टार्ट करते हैं। ए से क्या नाम है मेरे पास, कुछ इस तरह के नाम आ रहे हैं। ठीक है, अभी मैं इसको बैक जाता हूँ, सी से रिलेटेड कुछ नहीं है, तो यहाँ पर मुझे दिखाना था actually no record found, but मैं कोड शेयर कर दूंगा, तो उम्मीद करूँगा कि आप अपने से ही कर लोगे। टाइम बचाने के लिए मुझे ये सब करना पड़ता है। ठीक है, क्योंकि वैलिडेशन का अलग टॉपिक हो जाता है, वैलिडेशन में किसी और लेक्चर में इसको कंप्लीट करके बता दूंगा। ठीक है, वीडियो मुझे छोटा रखना है। अभी जाता हूँ मैं एल करता हूँ, कैप्स या स्मॉल जो भी है, एल से लवी सिंह आगे। ठीक है, और बी है तो बी का मैंने बता दिया। तो चलिए इसको बैकग्राउंड में हम लोग देखें कि बैकग्राउंड में कैसे हुआ है। तो पहले मेरे चैनल पे आ जाइए, मैंने बहुत सारे चैनल पे मेरे छोटे छोटे प्रोजेक्ट डाले, ठीक है। Search record without refreshing the page, P H P, React J S वगैरह से रिलेटेड जो भी आ, कुछ टॉपिक्स हैं मेरे पास, ये देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में आप देख लेंगे। Python पे भी कुछ डाला है मैंने, एडवांस PHP, jQuery, ठीक है, बूटस्ट्रैप वगैरह जो भी है। तो ठीक है, मेरे चैनल पे आप विजिट करिए। तो चलिए हम लोग चलते हैं बैकएंड में।
बैकएंड में मैं चलता हूँ Nodejs में। Nodejs में मैं आपको फोल्डर दिखा देता हूँ। ये Nodejs आप जब इंस्टॉल करते हो तो इस तरह का फाइल स्ट्रक्चर होता है। कॉन्फ़िग फाइल मैंने डाला है फिलहाल, ठीक है। कॉन्फ़िग में मेरा जो कनेक्शन है वो है डी बी डॉट कनेक्शन। तो यहाँ पे एक छोटा सा कनेक्शन आपको दिख रहा होगा, आपने PHP में देखा ही होगा, अगर PHP बैकग्राउंड से हो तो JAVA में भी कनेक्शन वगैरह सेटअप करते हैं। तो ये कनेक्शन हो गया नोड, मेरा जो डेटाबेस का नाम है वो नोड अंडर रिएक्ट जो डेटाबेस का नाम है। अब चलते हैं मैं एस आर सी में। एस आर सी में थोड़ा सा मैंने एम वी सी पैटर्न फॉलो किया है Nodejs में। जब आप एक्सप्रेस में काम करते हो तो आपको ये फॉलो करना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने कुछ राउट्स, ये फोल्डर या रूट्स बोल लो, जो भी बोल लो, मॉडल्स है कंट्रोलर जो कि एम वी सी पैटर्न को फॉलो करता है। तो यहाँ पे कंट्रोलर में मैं एक कंट्रोलर बनाया हूँ। कंट्रोलर में मैंने क्या किया है, कुछ कोड लिखा है। ये जो एम्प्लॉय का लिस्ट है वो जनरेट करेगा। कौन सी लिस्ट की मैं बात कर रहा हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, रिफ्रेश की जरूरत नहीं वैसे। तो ये जो, जो जो लिस्ट आ रही है वो Nodejs के इस कोड से मुझे मिल रहा है। ये कंट्रोलर जो है ये पास करेगा MongoDB, सॉरी मॉडल में जाएगा, मॉडल से फिर वो Mysql से कम्युनिकेट करके मॉडल में वापस आएगा, फिर कंट्रोलर के पास आएगा, कंट्रोलर फिर reactjs को दे देगा। तो ये लिस्ट जो है इस कोड के लिए मैंने ये लिस्ट यूज़ किया है, ठीक है। ये अब चलते हैं हम लोग फिर से यहाँ पे रिएक्ट में और get employee by name. Name मतलब आपको समझ में आ रहा होगा कि जैसे ही बंदा कोई नेम टाइप करेगा उससे रिलेटेड जो भी उसका डिटेल होगा वो अवेलेबल हो जाएगा, यहाँ पे आपको शो हो जाएगा। तो उसके लिए मैंने ये कंट्रोलर एक छोटा सा बनाया। कंट्रोलर में क्या है, मैं एक रिक्वेस्ट जनरेट कर रहा हूँ भाई कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे मैंने क्या बोला कि first name request dot params dot first name, तो ये फर्स्ट नेम उसको चला जाएगा, वहाँ पे मॉडल में आके यहाँ पे मैच करेगा, ठीक है। यहाँ पे ये मैंने इसको वेरिएबल में, एम्प्लॉय वेरिएबल में इसको सेव कर लिया जो भी मेरा डेटा है, ठीक है। यहाँ पर तो ये मेरा टेबल का नाम है, टेबल के कॉलम्स का नाम है, और यहाँ पे मैंने उसको वेरिएबल जो सेट करा है वो है F name, L name, email. इसकी वजह से ज़रूरत नहीं थी क्योंकि ये करट का एक फॉर्म था, उसमें जब आप इंसर्ट अपडेट करते हो तब इसकी रिक्वायरमेंट होती, बट फिलहाल इसकी ज़रूरत नहीं थी। फिर भी मैंने यहाँ पे उसको बना के छोड़ दिया कि आप लोगों को समझे थोड़ा। तो यहाँ पे मैंने मॉडल्स में आके मैंने क्वेरी एग्जीक्यूट किया है, एम्प्लॉयज़ का जो लिस्ट है वो इससे मिल रहा है, ठीक है। ये जो आपको लिस्ट दिख रही है मॉडल कंट्रोलर से मुझे यहाँ पे आया। फिर मैंने बोला कि भाई क्वेरी वगैरह जो भी है वो लिस्ट करके दे दो, कुछ एरर आता है तो एरर वाइल फेचिंग एम्प्लॉयज़ ये एरर आ जाएगा और फेच सक्सेसफुली ये आ जाएगा। ये मैसेज कहाँ पे आता है, ये मैसेज आपको यहाँ पे दिखेगा, ठीक है, यहाँ पे दिखेगा नीचे Nodejs में, वो नीचे बैकग्राउंड में रन होता रहता है। देखिए एम्प्लॉय फेच सक्सेसफुली ये आपको रिक्वेस्ट सॉरी ये मैसेज यहाँ पे अपीयर होता है, कंसोल में अपीयर होता रहता है, ठीक है। इसका reactjs से कुछ लेना देना नहीं, बट आप चाहे तो मैसेज दिखा सकते हो reactjs के फॉर्म पे भी, राइट। और ये हो गया मेरा मॉडल, मैंने कंट्रोलर दिखा दिया। और ये राउट्स है, राउट्स में मैंने क्या है कुछ दो लिंक यहाँ पे सेट किया है जो कि रिक्वेस्ट यहाँ रिक्वेस्ट का मैंने ये बनाया कि दोनों को गेट रखा है क्योंकि मुझे गेट करना है, जो भी डेटा है गेट करना है, ठीक है। और यहाँ पर मैंने एक्सप्रेस जेएस को इंस्टॉल वगैरह किया है, वो तो आपको आइडिया हो गया अगर Nodejs में आपने थोड़ा बड़ा काम किया होगा तो। अब ये कंट्रोलर को मैंने कॉल किया, मेरा जो ये कंट्रोलर है मैंने यहाँ पे राउटिंग में उसको कॉल कराना ज़रूरी था क्योंकि ये जो आपको दिख रहा है ये ये दोनों जाएगा आपके कंट्रोलर में, ठीक है।
कंट्रोलर में, कहाँ पे ये रहा, ये दोनों जो है एम्प्लॉय लिस्ट और ये एम्प्लॉय नेम। तो राउटिंग में चलते हैं हम लोग, दिख रहा होगा एम्प्लॉय लिस्ट, यहाँ पे मैंने जो उसको बता दिया यहाँ पर, ठीक है। और ये वेरिएबल, अच्छा यहाँ पे ये कॉन्स्ट नाम का एक वेरिएबल बनाया, तो मैंने कॉन्स्ट नाम का वेरिएबल बनाया, उसमें मुझे क्या मिला, ये मिला, ठीक है। उसका पाथ जो वो मिला, फिर डॉट करके उसको मैंने जो आ, ये वेरिएबल था उसको गेट कर लिया। और यहाँ पे एक्सपोर्ट लिखना ज़रूरी है, एक्सपोर्ट मतलब बोलते हैं ना हम लोग किसी और मॉड्यूल में पार्सल उसको सेंड कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पे एक्सपोर्ट लिखा है यहाँ पे, ठीक है। और फिर ये मेरा इंडेक्स डॉट पेज है, यहाँ पे मैंने बॉडी पार्सर कोरस वगैरह का यूज़ किया। कोर्स का कोर्स का यूज़ करना बहुत ही ज़रूरी है, अदरवाइज ReactJs आपको एरर फेंकेगा। मैं बता देता हूँ कौन सा एरर की मैं बात कर रहा हूँ, ये आप सब ने देखा ही होगा, ये एरर हमेशा सबको मिलता ही लाइफ में कभी ना कभी, ठीक है। तो इसको मैं अवॉइड करने के लिए मैंने यहाँ पे उसको इंस्टॉल कर दिया, ठीक है, N P M install CORS, ठीक है। और यहाँ पे कुछ कोड और भी लिखा है, मुझे ये पाथ यूज़ करना है। जब भी मैं रिक्वेस्ट जनरेट करूँगा लोकल होस्ट, रिएक्ट का जो लोकल होस्ट होगा उसके आगे मुझे ये लगाना ज़रूरी है। और एम्प्लॉय का रूट्स मतलब आईडी है, फर्स्ट नेम है, लास्ट नेम है, जो भी है वो यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। और पोर्ट वगैरह मैंने यहाँ पे सेट किया है फाइव थाउजेंड, ठीक है। तो अब चलते हैं हम लोग ReactJs में। ReactJs में मैंने क्या किया है, और अच्छा ये एक चीज़ और भी बताना चाह रहा था, हम्म, ये जो इमेज आ रहा है ये मेरा ReactJs में मैंने इमेज रखा है, और जो इमेज का नाम है मैंने डेटाबेस में रखा है, ठीक है। तो Nodejs से मैं डेटाबेस को, डेटा को फेच कर रहा हूँ और ReactJs में उसको शो करा रहा हूँ। तो ये जो इमेजेस है मैंने यहाँ पर ReactJs के फोल्डर में रखा है। पब्लिक में जाएंगे, इमेजेस के दो फोल्डर आपको मिल जाएंगे, ये दोनों, ठीक है। अब एस आर सी में गया, मैंने सिर्फ एक फ़ाइल बनाया है मुझे। अच्छा यहाँ पे दो तीन फाइल और भी थी, वो टेस्ट वगैरह करके मैंने सब डिलीट कर दिया, उसकी नीड नहीं होती है, बट आप चाहे तो उसको रख सकते हो। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, यहाँ पे एक्सियोस को आपको इंस्टॉल करना होगा, बूटस्ट्रैप को इंस्टॉल करना है तो नहीं करना है, क्योंकि थोड़ा सा वेबसाइट का जो ये फॉर्म है अच्छा दिखे, रिकॉर्ड्स अच्छा दिखे, टेबल वगैरह फॉर्मेट, इसीलिए मैंने बूटस्ट्रैप को इंस्टॉल किया है। तो आप भी चाहे तो कर सकते हो, राइट। अब यहाँ पे पहले क्या है कि मैंने भाई एक फंक्शनल कंपोनेंट ले लिया, ये क्लास कंपोनेंट मैं बिल्कुल यूज़ नहीं करता, क्योंकि अब सभी लोग फंक्शनल कंपोनेंट यूज़ करते हैं, तो मैं भी वही यूज़ करता हूँ। थोड़ा सा ये ईजी पड़ता है as compare to class component, ठीक है। जब से इसमें हुक्स का वगैरह का कॉन्सेप्ट आया, इसकी मैं बात करूँ, यूज़ स्टेट, यूज़ पैराम्स, जो भी है, यूज़ इफेक्ट वगैरह का, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने दो वेरिएबल सेट कर लिया है। यहाँ पे मैंने एरे असाइन किया है, क्योंकि मुझे जो भी रिकॉर्ड मिल रहा है वो यहाँ पे जो भी रिकॉर्ड आ रहा है वो एरे फॉर्म में बहुत सारे रिकॉर्ड है, इसलिए मैंने इसको यहाँ पे यहाँ पे एरे रखा है, ठीक है। ये ब्रैकेट जो दिख रहा होगा स्क्वायर ब्रैकेट, तो ये मेरा load on page load display all record मैंने यहाँ पे लिखा भी है। तो यहाँ तक के लिए ये कोड का, ये कोड के जरिए हम लोग को ये पूरा डिटेल मिल रहा है। और ये जो नीचे का जो कोड है ये सर्च रिकॉर्ड्स है, ठीक है। तो ये सर्च का रिकॉर्ड यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। ये रिकॉर्ड को सर्च कर रहा है, जो भी आप नाम डालोगे सर्च कर रहा है, ठीक है। अब क्या है कि एक चीज़ और रखा था मैंने, आपको इनपुट बॉक्स दिखा देता हूँ। ये मेरा इनपुट बॉक्स है, ये वाला जो इनपुट बॉक्स है वो मैंने यहाँ पर रखा है, ठीक है। ये इनपुट बॉक्स, इसमें on key down, on key up, ठीक है। तो जैसे ही मैं यहाँ पे कुछ लिखता हूँ तो उससे रिलेटेड जो भी आइटम है डिस्प्ले हो जाता है, बट जैसे मैं बैक जाता हूँ तो मेरा पेज वापस लोड हो जा रहा है पूरा, ठीक है। तो इसलिए मैंने क्या किया, ऑन की डाउन पे मैंने एक कोड और एग्जीक्यूट कर दिया, यही वाला कोड किस पे, ऑन की डाउन पे ये रहा, और ये ऑन की अप पे। तो सर्च रिकॉर्ड्स मेरा क्या है, जब रिकॉर्ड को कोई बंदा सर्च करेगा उसके लिए, और ऑन की डाउन के लिए क्या है, ये वाला कोड, ठीक है, यहाँ पर ये। तो ये कोड मैंने लिखा था। बाकी मैप, मैप के ज़रिए मैंने जो भी है सारे सारे डेटा यहाँ पे दिखा दिए। इमेज को कैसे कॉल करना है आपको ReactJs में, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। फोल्डर का नाम और प्लस मेरा जो डेटाबेस में इमेज का पाथ या इमेज का नाम है जो भी है वो यहाँ पे आ जाएगा, और उसको थोड़ा सा स्टाइलिंग मैंने यहाँ पे कर दी है, ठीक है। तो ये था सर्च फॉर्म जो कि आप भी ReactJs में कर सकते हो। ये काफ़ी एडवांस होता है, ये तो बेसिक लेवल पे, इसमें वैलिडेशन वगैरह मैंने कुछ नहीं किया है, अलर्ट बॉक्स वगैरह कुछ भी नहीं दिखा रहा है। बट आप अगर ये प्रोजेक्ट डाउनलोड करते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, तो आप इसको और अच्छे से यूज़ कर सकते हो। बट एक आइडिया देने के लिए मैंने एक छोटा सा प्रोजेक्ट बनाया था। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।